Hello guys, this is Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course में हार्दिक स्वागत है। गाइज, आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं teaching meaning and definition. ये b.el.ed second year के अकॉर्डिंग यूनिट सेकेंड और ये second paper भी है fundamental of educational technology और यूनिट सेकेंड के अंतर्गत फर्स्ट जो टॉपिक है teaching meaning definition, यानी कि जो शिक्षण है उसका अर्थ और परिभाषा, इसी के बारे में आज गाइज हम डिस्कस करेंगे। गाइज video के प्रारंभ में ही अगर आपको ये video अच्छा लगे, अगर लास्ट तक देखिए, अगर video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी अपना नोट्स प्रिपेयर कर सकें, समझ सकें कॉन्सेप्ट को। तो गाइज स्टार्ट करते हैं। शिक्षण यानी कि जो teaching है, शिक्षण का अर्थ यो परिभाषा, meaning and definition of teaching. शिक्षण एक द्विमार्गी प्रक्रिया है। यहाँ जो द्विमार्गी लिखा है यानी कि ये है कि जो teaching है वो दो लोगों के मध्य होने वाली प्रक्रिया है। दो या दो से अधिक लोग हो सकते हैं, लेकिन इससे कम नहीं। जैसे कि अकेले एक मार्गी नहीं हो सकता है कि केवल शिक्षक ही रहे या कोई अकेले छात्र ही रहे। तो अगर स्टूडेंट टीचर दोनों हैं तो ही प्रक्रिया जो है शिक्षण की वो संपूर्ण होंगी, बिना एक दूसरे की ये प्रक्रिया हो ही नहीं सकती, अकेले ये प्रक्रिया हो ही नहीं सकती। जिसके द्वारा विचारों का आदान प्रदान होता है। जैसे अगर एक दो या दो से अधिक लोग रहेंगे तभी तो हम अपने विचारों का आदान प्रदान कर पाएंगे। हम जो सोच रहे हैं या जो हम पढ़ाने वाले हैं, जो ज्ञान का प्रचार कर रहे हैं, ये दूसरों को प्रदान कर पाएंगे। अगर हम अकेले ही रह जाएंगे तो शिक्षण होगी ही नहीं। शिक्षण का अर्थ है पढ़ पढ़ाना, शिक्षा देना, ज्ञान देना। यह शिक्षक शिक्षार्थी की उपस्थिति में संपन्न होने वाली अंतःक्रिया है। अंतःक्रिया क्यों है? क्योंकि ये जो स्टूडेंट होते हैं और जो टीचर होते हैं, ये अगर एक दूसरे के सामने हैं तो अपने क्वेश्चन को पुटअप कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं और जो टीचर हैं समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो यानी कि जो स्टूडेंट है वो अपनी प्रश्न रख सकता है और जो टीचर है वो उस प्रश्न का, उस क्वेश्चन का समाधान कर सकता है। तो एक इंटरेक्शन की प्रक्रिया है यह, ये दो लोगों के मध्य होने वाली प्रक्रिया है। एवं इस अंतःक्रिया का माध्यम पाठ्यवस्तु होता है। जैसे अगर उन दोनों के माध्यम, उन दोनों के साथ अगर वो लोग एक दूसरे के साथ शिक्षण कर रहे हैं, शिक्षण की प्रक्रिया संपूर्ण कर रहे हैं, तो एक कंटेंट का, एक पाठ्यवस्तु करिकुलम का होना ज़रूरी है, क्योंकि वो उसी को अपना एम चुनकर उसी के माध्यम से वो पढ़ा सकते हैं कि बच्चों को हमें क्या-क्या पढ़ाना है, ये टीचर निर्धारित कर सकता है।
इस प्रक्रिया में शिक्षक शिक्षार्थी को निर्धारित विषयों में पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हेतु ज्ञान एवं कुशलता प्रदान करता है। शिक्षक एवं शिक्षार्थी की सफलता का मूल्यांकन इस तथ्य पर निर्भर करता है कि पाठ्यवस्तु के विषय में शिक्षक द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देने में शिक्षार्थी कितने योग्य है। यानी जो कंटेंट या जो भी सिलेबस है, जो भी करिकुलम है, तो अगर उससे रिलेटेड क्वेश्चन कर रहे हैं टीचर, तो ये स्टूडेंट कितना उसका आंसर दे रहा है, ये इस पर निर्भर करता है कि जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो बच्चे किस हद तक समझ पा रहे हैं। उनके आंसर के माध्यम से टीचर पता करता है कि बच्चों को कितना समझ में आया है। शिक्षण शास्त्र पेडागॉजी शिक्षण के अध्ययन की कला है। शिक्षण कार्य वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक शिक्षक अपने छात्रों को ज्ञान एवं कौशल प्रदान करता है। ज्ञान एवं कौशल को प्रवाहित करने वाली कार्य प्रक्रिया एवं कला को शिक्षण कहते हैं। शिक्षण की कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएँ निम्नलिखित हैं। एडमंड एमिडन के अकॉर्डिंग, एडमंड एमिडन के अकॉर्डिंग इन्होंने कहा है कि शिक्षण एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है, यानी कि जो टीचिंग है वो अंतः क्रियात्मक यानी कि इंटरेक्शन की प्रोसेस है। ये दो लोगों के मध्य होता है, दो लोग एक दूसरे के भावनाओं को, विचार को, ज्ञान को आपस में आदान प्रदान करते हैं, जो कक्षागत परिस्थितियों में वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए शिक्षक तथा विद्यार्थियों के मध्य होती है। यानी एक निश्चित इनका एम रहता है, उसी को गेन करने के लिए निश्चित सिलेबस के अकॉर्डिंग वो लोग अपने ज्ञान का आदान प्रदान करते हैं, एक दूसरे को समझाते हैं। जब वो ज्ञान संपूर्ण हो जाता है तब वो अपने एम को गेन कर पाते हैं। तो इनके एडमंड एमिडन के अकॉर्डिंग है, इनका नाम हम याद रख सकते हैं एडमंड हिलेरी के द्वारा, एडमंड हिलेरी। तो एडमंड एमिडन ने कहा है कि जो टीचिंग है, शिक्षण जो है वो इंटरेक्शंस की प्रोसेस है, अंतःक्रियात्मक प्रोसेस है और ये दो लोगों के मध्य होता है एक निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए। आप इस तरह से इसे पढ़ सकते हैं। इंग्लिश में इनकी डिफिनीशन देख सकते हैं। According to Edmund and Amidon, teaching is an interactive process primarily involving classroom talk which takes place between teacher and pupil and occur during certain definable activities. तो guys आपको जिसमें भी सूटेबल लगे, जिस भी लैंग्वेज में आप अपनी डिफिनेशन याद कर सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं। अब फिर उसके बाद guys हम देखते हैं बी ओ स्मिथ के अकॉर्डिंग इन्होंने क्या विचार दिया है, क्या मत दिया है। इन्होंने कहा है कि शिक्षण क्रियाओं की एक विधि है जो सीखने की उत्सुकता जागृत करती है। यानी जब शिक्षण या टीचिंग शुरू होता है तो यह सीखने के लिए हमें प्रेरित करता है कि हम जो सिखाया जा रहा है उस चीज़ को सीखें। तो ये किसके माध्यम से बच्चे प्रेरित होते हैं? टीचिंग के माध्यम से। तो इन्होंने कहा है कि बी ओ स्मिथ ने कहा है कि शिक्षण क्रियाओं की विधि है सीखने की उत्सुकता, और ये सीखने की जो उत्सुकता है वो जागृत करती है स्टूडेंट के अंदर। ये बी ओ स्मिथ के अकॉर्डिंग था। इंग्लिश में teaching is a system of actions intended to produce learning. फिर उसके बाद guys हम देखते हैं रायबर्न के अकॉर्डिंग।
रायबर्न के अकॉर्डिंग है कि शिक्षा में तीन केंद्र बिंदु होते हैं, शिक्षक, बालक एवं पाठ्यवस्तु, यानी कि जो टीचर और स्टूडेंट, पाठ्यवस्तु यानी कि जो कंटेंट है या जो सिलेबस है। तो शिक्षक, बालक ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और किस उद्देश्य को लेकर चल रहे हैं, पाठ्यवस्तु को। तो रायबर्न का हम याद रख सकते हैं कि इन्होंने कहा है कि जो शिक्षा है उसमें तीन केंद्र बिंदु रहता है, यानी कि तीन केंद्र बिंदु अगर रहेंगे तभी शिक्षण की जो प्रक्रिया है वो संपूर्ण होगी। शिक्षण, बालक और पाठ्यवस्तु, यानी कि टीचर, स्टूडेंट और कंटेंट या सिलेबस जो है, इन तीनों के मध्य होने वाली प्रक्रिया है। ये तीन जो हैं, ये तीन बिंदु एक केंद्रीय बिंदु हैं। शिक्षण इन तीनों में स्थापित किया जाना, किया जाने वाला संबंध है, यानी कि जो शिक्षण है, टीचिंग है, इन तीनों के मध्य एक संबंध स्थापित करता है। तो रायबर्न के अकॉर्डिंग हम याद रख सकते हैं कि तीन बिंदु, कौन कौन तीन बिंदु हो सकते हैं, टीचर, स्टूडेंट एंड कंटेंट। और फिर बी ओ स्मिथ ने क्या कहा है कि जो सीखने की प्रक्रिया, मतलब जो शिक्षण है वो सीखने की उत्सुकता को जागृत कर सकता करता है। और एडमंड हिलेरी, एडमंड एमिडन ने कहा है कि यह एक अंतः इंटरेक्शन की प्रोसेस है और इसे एक निश्चित एम की प्राप्ति के लिए शिक्षक तथा विद्यार्थियों के मध्य ये शिक्षण होती है। एडमंड एमिडन के अकॉर्डिंग है। फिर गाइस हम देखते हैं इंग्लिश में डिफिनीशन रायबर्न की। There are three focal point, three focal point कौन कौन, student, teacher and content. Teaching is a relationship which is establish between this three. ये रायबर्न के अकॉर्डिंग इंग्लिश में हो गई। फिर उसके बाद हम देखेंगे बर्टन के अकॉर्डिंग शिक्षण सीखने के लिए प्रेरणा, पथ प्रदर्शन तथा पथ निर्देशन एवं प्रोत्साहन है। जैसे कि जो शिक्षण है, जो सीखने की, ये सीखने के लिए प्रेरणा यानी कि इंस्पिरेशन, मोटिवेशन, पथ प्रदर्शन यानी कि गाइडेंस, पथ निर्देशन यानी डायरेक्शन, प्रोत्साहन यानी कि इंकरेजमेंट। जो शिक्षण है यह हम लोगों को प्रेरित करती है पढ़ने के लिए, चीज़ों को समझने के लिए और हमारा मार्गदर्शन करती है कि हम अपना रास्ता किस प्रकार से चुन सकते हैं और पथ निर्देशन देती है, जैसे कि अगर हम कोई रास्ता चुन लिए हैं तो उसमें क्या-क्या है, इन सब के बारे में बताती है और हमें पढ़ने के लिए और ज़्यादा प्रो-, प्रोत्साहित करती है। बर्टन के अकॉर्डिंग इन्होंने कहा है कि शिक्षण सीखने के लिए प्रेरणा, पथ प्रदर्शन, पथ निर्देशन एवं प्रोत्साहन है। यानी सीखने के लिए जो शिक्षण, शिक्षण है, टीचिंग है, वो हमारे लिए प्रेरणा है, पथ प्रदर्शन है, पथ निर्देशन है और प्रोत्साहन है। हम शिक्षण के माध्यम से प्रोत्साहित भी हो सकते हैं और आगे अपनी पढ़ाई कंटिन्यू भी कर सकते हैं। इंग्लिश में डिफिनेशन देख लेते हैं। Teaching is the stimulate, stimulations, guidance, direction and encouragement of learning.
फिर उसके बाद guys है ह्यू एम डंकन के अकॉर्डिंग शिक्षण एक ऐसी विशिष्ट व्यावसायिक विवेकपूर्ण तथा मानवीय प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति सृजनात्मक एवं कल्पनात्मक रूप से स्वयं तथा स्वयं के ज्ञान का उपयोग अधिगम एवं दूसरों के कल्याण के समर्थन हेतु करता है। यानी कि अधिगम, guys आपके मन में प्रश्न उठता होगा कि सीखना और अधिगम में क्या अंतर है। तो वैसे साधारणतः हम सीखना ही यूज़ करते हैं लर्निंग मीन्स, लेकिन अगर साइकोलॉजी अगर हम पढ़ते हैं या एजुकेशनल साइकोलॉजी पढ़ते हैं तो उसमें अधिगम लिखा रहता है। इसका भी मीन्स होता है वही सीखना, लेकिन इसका मीन्स यही इतना रहता है कि सीखना, सीखते तो सब लोग हैं, लेकिन जितना हम अपने ज्ञान को धारण कर पाते हैं, जितना हम चीज़ों को याद कर पाते हैं, वो अधिगम है। फिर उस, उसके बाद हम देखते हैं कि अधिगम एवं दूसरों को कल्याण के समर्थन हेतु कर, समर्थन हेतु करता है। यानी शिक्षण एक ऐसी विशिष्ट व्यवसायिक विवेकपूर्ण तथा मानविक प्रोसेस है जिसमें व्यक्ति सृजनात्मक यानी कि क्रिएटिविटी, कल्पनात्मक यानी कि इमेजिनरी जो पावर है, वो स्वयं तथा स्वयं के ज्ञान का उपयोग अधिगम एवं दूसरों के कल्याण के समर्थन हेतु करता है। यानी शिक्षण के माध्यम से हम एक दूसरों को अपने ज्ञान का आदान प्रदान करते हैं, तो जो हम, हमें ज्ञान रहता है वो दूसरों को भी वो ज्ञान गेन हो जाता है और हमारे ज्ञान का विस्तार हो जाता है। और ऐसे हमारे ज्ञान में जो अशुद्धियाँ रहती हैं तो अगर हम एक दूसरे के सामने प्रकट करते हैं तो वो अशुद्धियाँ भी सामने आती हैं, तो जिससे हम अपने ज्ञान में जो अशुद्धियाँ हैं उनको हटाकर अच्छे से ज्ञान गेन कर सकते हैं और बच्चों को जिनको ज्ञान उसके बारे में पता ही नहीं है उसको ज्ञान उसके अंदर प्रसारित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो शिक्षण है वो दूसरों के अधिगम और दूसरों के कल्याण के लिए भी समर्थन करती है। इनका इंग्लिश में एक definition देख लेते हैं। Teaching is an activity, a unique professional, rational and human activity which are creatively and imaginatively use himself and his knowledge to promote the learning and welfare of others. यानी कि दूसरों के वेलफेयर, कल्याण प्रमोट यानी कि उसकी अधिगम को बढ़ाना, इन सबसे रिलेटेड है लर्निंग। क्लार्क के अकॉर्डिंग देख लेते हैं। शिक्षण प्रक्रिया बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाने हेतु निर्मित व प्रदर्शित की गई है। यानी कि जो शिक्षण प्रक्रिया है वो बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाने हेतु निर्मित व प्रदर्शित की गई है। तो जैसे कि जो बालक का बिहेवियर है, जो जैसा वो व्यवहार कर रहा है, तो अगर वो गलत व्यवहार कर रहा है तो शिक्षण के माध्यम से हम उसे ज्ञान प्रदान कर सकते हैं कि सही व्यवहार क्या है, गलत व्यवहार क्या है। इस प्रकार वो अपने व्यवहार में परिवर्तन लाएगा, चीज़ों को सीख कर और कई अन्य जानकारियाँ लेकर वो अपने जो उसका बिहेवियर है उसमें वो इंक्रीज़ कर सकता है, उसमें वो डेवलप कर सकता है, उसमें वो और ज़्यादा अच्छे से प्रेजेंट कर सकता है। तो ये सब किसके माध्यम से संभव है? ये सब शिक्षण के माध्यम से संभव है।
फिर उसके बाद जैसे कि अगर हम हम क्वेश्चन में सॉल्व कर रहे हैं या अगर हमारे एग्ज़ाम में आ गया है BElEd के पेपर या किसी भी अदर एग्ज़ाम में तो हम पहले meaning लिखते हैं, कॉन्सेप्ट भी लिखते हैं अगर पूछा गया है, फिर उसके बाद definition लिखते हैं कई मनोवैज्ञानिक या जिन्होंने भी दिया है। फिर उसके बाद एक निष्कर्ष लिखते हैं कि इन चीज़ों को अभी तक जो हमने बताया है, जो हमने लिखा है, उससे क्या कंक्लूज़न निकलता है, तो इसके बारे में लिखते हैं। तो वही guys लास्ट में निष्कर्ष है, तो देखते हैं। अतः शिक्षण की प्रक्रिया के उत्तम परिणाम प्राप्त करने के लिए शिक्षक, शिक्षार्थी एवं विषय तीनों पर ही ध्यान देना आवश्यक है। यानी हम इसमें जो तीन तीन जो बिंदु हैं, केंद्र बिंदु हैं, इसमें से हम किसी को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तीनों ही teaching की प्रोसेस में तीनों जो केंद्र बिंदु हैं एक दूसरे के में बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, यानी किसी किसी भी हम बिंदु को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ये तीनों पक्ष एक दूसरे से संबंधित हैं, होते हैं। इसलिए एक सफल शिक्षक को शिक्षण करते समय अपने लक्ष्य को, लक्ष्य के साथ साथ छात्र तथा विषय वस्तु से अपने संबंधों को भी ध्यान में रखना चाहिए। शिक्षण का एक महत्वपूर्ण कार्य है व्यक्ति को सामाजिक चेतना में भाग लेने के योग्य बनाना। बालक अपने वातावरण के प्रति बुरी प्रतिक्रिया न करके केवल अच्छी प्रतिक्रिया ही करे, यह मात्र शिक्षण द्वारा ही संभव है। क्योंकि हम अगर शिक्षण के द्वारा बच्चों को ज्ञान प्रदान कर रहे हैं या उसके बारे में सही चीज़ों को बता रहे हैं, तो अपने व्यवहार में परिवर्तन करके वो सही वो सही कार्य कर सकता है। अच्छी प्रतिक्रिया करके ही उसका शारीरिक, सामाजिक और आध्यात्मिक विकास हो सकता है। अगर वो सही रिस्पॉन्स कर रहा है तो जो उसका ओवरऑल डेवलपमेंट होता है, सामाजिक, मानसिक, संवेगात्मक एटसेट्रा, ये सभी प्रकार के उसके विकास होते हैं। इस संदर्भ में सिम्पसन का विचार है। सिम्पसन ने कहा है कि शिक्षण वह साधन है जिसके द्वारा समाज अपने बालकों को चुने हुए वातावरण से, जिससे कि उनको रहना है, शीघ्र अतिशीघ्र अनुकूल करने की क्रिया में प्रशिक्षित करता है। जैसे शिक्षण के माध्यम से जिस वो सोसाइटी में, एटमॉस्फेयर में जहाँ भी वो रहता है, तो शिक्षण के माध्यम से हम उन्हें ज्ञान प्राप्त करवा सकते हैं और चीज़ों को सही तरीके से बता सकते हैं। तो ऐसे वो अपने व्यवहार में परिवर्तन कर समाज के साथ इन्वॉल्व होने के लिए प्रेरित रहता है और सही सही कार्य वो समाज के साथ करता है, फिर समाज भी अच्छा रिस्पॉन्स उसके साथ भी करता है। तो ये किसके माध्यम से संभव है? ये teaching या शिक्षण के माध्यम से संभव है। तो guys मुझे आशा है, उम्मीद है आप लोगों को हमारा आज का सेशन बहुत ही पसंद आया हो होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए b.el.ed course को। और b.el.ed course का जो चैनल है ये आप लोग आगे बढ़ाने में, इसका प्रोग्रेस करने में सहयोग दीजिए, फिर ताकि हम भी आप लोगों को अच्छा कंटेंट दे सकें और आप लोगों का जो ओवरऑल डेवलपमेंट है, सर्वांगीण विकास है, पढ़ाई के माध्यम में करवा सकें। तो guys आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। Thank you guys, thanks for watching guys.